हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं सरबजीत आज आपके साथ एक डिज़ाइन लेकर आई हूँ, वो भी slits का। स्लिट के अंदर हम एक डिज़ाइन बनाएँगे, वो इंसर्ट lace के साथ बनेगा। तो यहाँ पे हमने कमीज की सिलाई कर ली है, कमीज हमारा सिल चुका है, लाइनिंग भी हमने लगा ली है। इस तरह हमने इसको फोल्ड करके रख लिया है। कमीज को हमने फोर लेयर में फोल्ड किया हुआ है, जो स्लिट है वो बाहर की साइड है। अब हमने यहाँ पे थोड़ी सी कटिंग करनी है। अब क्या करते हैं, ये जो निशान है हमारा हिप का निशान है। हिप के निशान से यहाँ पे कटिंग होगी, उसके बाद हमने इस डिज़ाइन को बनाना है। जो हमारा फोल्डिंग का निशान है वो हमारा इस तरह सीधा हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे आधा इंच से पौना इंच का निशान ऊपर की तरफ लगाते हैं और उतना ही निशान हम अंदर की तरफ लगाते हैं। आपकी इंसर्ट कितनी चौड़ी है वो आप देख लीजिए, मेरी बिल्कुल कम वाली चौड़ी आधा इंच के करीब है, तो मैं यहाँ पे पौने इंच का निशान लगा रही हूँ। अब हमने नीचे भी वही निशान लगा लेना है और इस निशान को हमने सीधा कर लेना है। पहले हम बाहर वाले निशान को सीधा कर लेंगे। अब हमने अंदर उसी गैप पे एक निशान बना लेना है। गैप आपने सेम रखना है। अगर आपका इंसर्ट ज़्यादा चौड़ा है, इंसर्ट lace आपकी ज़्यादा चौड़ी है, तो इस निशान को आप थोड़ा सा अंदर की तरफ और लगाएंगे। इस लाइन को हम पहले कर लेते हैं सीधा। अब हमने इसकी कटिंग करनी है। कपड़े को बिल्कुल सेट करते हुए चारों लेयर को आपने बराबर रखना है और इसको सेट करते हुए इस निशान को आपने ऊपर की तरफ तिरछा कर देना है। जो ये निशान है नीचे का, इस निशान को हम ऊपर की तरफ तिरछा कर देंगे और अब इसकी कर लेते हैं कटिंग। जो अंदर वाली लाइन है इसको हमने कट कर लेना है और जब ये डिज़ाइन बनेगा तो ये बाहर वाली लाइन तक बनेगा जितनी आपकी हिप रेडी है। यहाँ पे जब भी ये डिज़ाइन बनाएं तो एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपने फिटिंग पहले चेक कर लेनी है शर्ट की, उसके बाद ये हमारा डिज़ाइन बनकर रेडी होगा। आपकी जितनी भी एक्यूरेट हिप है उसके अकॉर्डिंग ये डिज़ाइन बनेगा। तो लीजिए यहाँ पे हमने इसकी कटिंग कर दी है और ये जो है पट्टी साइड की ये निकाल देंगे हम, यहाँ से इसको तिरछा कट कर देंगे, ऊपर तक लेके जाते हैं और इसको इस तरह तिरछा कट कर देते हैं। बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है, लेकिन देखने में ऐसा लगता है कि ये कैसे बना होगा। तो चलिए यहाँ पे हमने कटिंग कर ली है। अब lace को हम सेट करना शुरू करते हैं। इसको हमने इंटरलॉक कर लेना है। अगर आपके पास कपड़ा जो है सिंथेटिक है तो आप इसको इंटरलॉक ज़रूर कर लें। यहाँ पे मैंने ये पट्टी ली है एक, ये तकरीबन ढाई से तीन इंच की पट्टी आप ले लें। और यहाँ पे हमने एक lace ली है इंसर्ट वाली। ये जो इंसर्ट lace है वो आधा इंच के करीब चौड़ी है। अब हम इसको सेट करेंगे पट्टी के अंदर। इस कपड़े की पट्टी को हम दो बार ऐसे फोल्ड करेंगे और एक बार फिर सेंटर में से फोल्ड करके इसको प्रेस कर लेते हैं। इसके अंदर आप फ्यूज़ पेपर भी लगा सकते हैं, जिससे इसकी थिकनेस अच्छी हो जाएगी अगर आपका कपड़ा पतला है। तो देखिए मैंने फ्यूज़ पेपर लगाते हुए इसको इस तरह प्रेस कर लिया है। अब यहाँ पे एक इंसर्ट lace है जो हमारी वो लेते हैं, इसका एक किनारा इसके अंदर रखेंगे और इसके ऊपर से ओवरलैप करते हुए इसके ऊपर हम एक स्टिच कर लेंगे। एक सिलाई हमने इसके ऊपर रख के लगा लेनी है और नीचे का कपड़े का ध्यान रखना है, नीचे का कपड़ा बिल्कुल बाहर नहीं आना चाहिए और lace इसके ऊपर आएगी। बिल्कुल बीचों बीच रखते हुए हम इस सिलाई को कंप्लीट कर लेते हैं। इसकी एक लंबी पट्टी बना लेते हैं, जितने आपके दोनों चाक हैं उसके बराबर हमने इसको सिलकर रेडी करना है।
आज का जो वीडियो है वो हम स्लिट के साथ बना रहे हैं, लेकिन अगले वीडियो में हम आपके साथ घेरे के अंदर भी ये डिज़ाइन बनाकर शेयर करेंगे। तो मैंने एक पट्टी बना ली है, अब दूसरी पट्टी को दूसरी साइड से इस तरह बना रही हूँ। तो आप इसे बनाकर रेडी कर लीजिए पहले। अब लीजिए, ये पट्टी हमारी बनकर तैयार हो गई है। इसे एक बार आप फिनिशिंग दे लीजिए, एक्स्ट्रा सिलाइयाँ हैं वो निकाल दीजिए और एक बार प्रेस कर लीजिए। अब हमने शर्ट वाले पीस को लेना है जिसके अंदर हमने कटिंग की हुई है और मैंने इसको साइड से इंटरलॉक कर लिया है।
अब इसके कॉर्नर पे एक कट लगा लेंगे जहाँ पे हमने पट्टी जोड़नी है। और अब क्या करते हैं कि पट्टी जोड़ने से पहले जो हमारा कॉर्नर वाला हिस्सा है उसको हमने पहले फोल्ड करना है। जैसे ये हमारा साइड वाला हिस्सा है, इसको हम इस तरह फोल्ड करेंगे और ऊपर से भी फोल्ड करते हुए आएंगे। बिल्कुल एक एक पॉइंट हम इसको इस तरह स्टिच करते हुए आते हैं और जितना गैप हमारा पट्टी का है उतने गैप पे हम इसे जोड़ देंगे। लीजिए, यहाँ पे जैसे थोड़ा सा रह गया है अब कपड़ा, अब हमने पट्टी को इसके अंदर इंसर्ट करना है, इस तरह रखना है। अब इस तरह लगाते हुए बिल्कुल कॉर्नर को सेट करेंगे। ये जो इंसर्ट है हमारा, ये कॉर्नर पे बिल्कुल अच्छी तरह सेट होना चाहिए और सिलाई को अब हम कंप्लीट कर लेते हैं नीचे तक। सबसे बड़ी बात इसमें कॉर्नर सेट करने की है, कॉर्नर में फिनिशिंग होनी चाहिए, यहाँ पे अनइक्वल बिल्कुल ना हो कपड़ा। अब यहाँ पे क्या करना है, इस कपड़े को फोल्ड करते हुए बिल्कुल एक एक पॉइंट इंसर्ट के ऊपर रखते हुए सिलाई को हम बिल्कुल अच्छी तरह कंप्लीट करेंगे। अब लीजिए, एक सिलाई हमने इस पे लगा दी है और दूसरी सिलाई इसके साथ साथ और लगा देनी है फिनिशिंग के लिए। ये सिलाई लगाने के बाद ये एक चाक हमारा रेडी हो जाएगा। इसी तरह हमने चारों चाक रेडी कर लेने हैं। चारों चाक रेडी करने के बाद हम इसको इस तरह स्टिच करेंगे। स्टिच कैसे करना है, जो ये इंसर्ट है वो आपका आपस में मैच होना चाहिए। इसको हम आपस में इस तरह मैच करेंगे और सिलाई को ऊपर से लेकर आएंगे हिप तक। इस कुर्ते में एक चीज़ का बहुत ध्यान रखने वाला है कि जो हिप का निशान है वो आपने पहले ही अच्छी तरह नाप कर रखना है। तो यहाँ पे हम हिप की सिलाई लगा लेते हैं, ऊपर से लगाते हुए आएंगे और नीचे की तरफ सिलाई को हमने कंप्लीट कर लेना है। और इंसर्ट है जो वो आपस में मैच होने चाहिए। इस तरह मैच करते हुए हम सिलाई को बाहर की तरफ निकालेंगे। सिलाई हमारी बाहर की तरफ निकलेगी और यहाँ पे इस तरह इसको दो से तीन बार पक्का कर दीजिए। तो लीजिए, ये डिज़ाइन हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। इसके बाद मैं आपको पहनकर भी दिखाऊंगी और नीचे से भी इसको पहले आपने फोल्ड करना है। तो आपकी जो इंसर्ट की फिनिशिंग है वो इस तरह की आ जाएगी। अब देखिए, बहुत ही बढ़िया लगता है देखने में। अगर कोई प्लेन सूट है उसके अंदर अलग कलर का इंसर्ट लगाया जाए तो वो और भी ग्रेसफुल लगता है। मैंने आज इसमें लगाया है, फिर मैं अगले वीडियो में किसी में प्लेन सूट में भी आपको लगा कर दिखाऊंगी। इस तरह हम नीचे से पहले फोल्ड कर लेते हैं। फोल्ड करने के बाद ये देखिए हमारा जो कुर्ता है वो बनकर रेडी हो गया है। आप देखिए कितना फिनिशिंग इसमें आई है और कितना सुंदर ये लग रहा है देखने में। अगर प्लेन सा सूट है तो भी बहुत ही ये ग्रेसफुल हो जाएगा। मैंने इसके साथ इंसर्ट lace के साथ ये गला भी बनाया है। गले का वीडियो ऑलरेडी हमने डाल दिया है, वो आप देख सकते हैं हमारे चैनल पर। और इसकी जो कुर्ते की फिनिशिंग है और जो इसकी लुक है वो बदल गई है इस डिज़ाइन के साथ। आपको ये वीडियो कैसा लगा है आप हमें बताइएगा ज़रूर। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम किसी नए डिज़ाइन के साथ मिलेंगे।